अज़ बनाने चारें एक बहुत ही ब्रेकफास्ट रेस्पी इस्प्राउट चिला जिसके लिए मैंने ये इस्प्राउट लिया है ये अद्रक लिया है ये बेशन ये चॉप्ड राइन है नमक, हल्दी, लाल यूज सबसे पहले हम ये इस्प्राउट को बिल्कुल दर-दर हम इसे पीछ लेंगे इसमें पानी यूज नहीं कर लेंगे ये मैंने इसे गान करी है और हम इसे निकाल लेने अब हम इसे निकाल लेने अब्रमच बेशन लेंगे चॉप दाने लेंगे थोड़ा सा थुटकी बर लाज मरिच पौडर्ट कुटकी बर हल्दी थोड़ा साज वाएं, और नमक लेंगे, और हल्का हल्का पाणी डालकर इसका बेटर बनानेगे. 2टाशवार बनी दालें हुआ, अगमोचे, पूण हाचाभे गाओ, यह शेलेंगे, टिशा हुआ हैșिए, पैसाएं वसफारशार दालें एक नगीनियोटाब अगिचस और हुआ किछैंगे, अिटाबालाब अगा है, आपणामारा अभता क्या चालाब, काहचछे हैं, तो प्रश्ट के लिए रेस्ट के भी ठोड़ दूँए एक मिनट के लिए रेस्ट के भी ठोड़ दूँए एक मिनट हो गया गैज दलाएंगे और पैम को गर्म करनें गर्म हो गया पर थोड़ा सब पैम में लगा देंगे बसलकार से लगाने है अब हुआ इसपे इजाटे टालेंगे और इसी चमाशी में अदर से बसलकार से लगाने है खुआ होना में फ़्स में टोज़ भुपने दें नहीं सब्सक्राइव में में करना दोज़ग्ने द coating द्रचारा देंगे बसल़ रुपने हो गह शीए जरताएंब पारषे पनाच पार मिनाच तब भुपने दीए खब यचिक सिग्टे निजक बढूलें डिए निजवी निजब धिसी निए निगोलेंगी इसी ता सें के दो शब बना एंगे परेंगे एंगे अब इसा भी 2 मिनाट के लिए सिखने देंगे इसे दुस्रे साइड से भी कलोटेंगे इसी दुस्रे से हम सारा चिल्ला बना देंगे इसे देखे मेंने सारे चिल्ले को बना लिया है ग्यास बन कर दिया यह चिल्ला जितना टेस्टी होता है उतना ही सरी के दिए फायदे मन भी है अगर हम डाइट के हैं तो यह वेट लॉस में भी फायदा करता है और इम्म्यूनिटी को भी काफी बढ़ाता है अगर आपको यह रेसिपी पसंद आती है तो जरूर ट्राय कीजिएगो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय ठेकिये के-के